Hello guys, welcome back to my channel. इस वीडियो में हम बात करेंगे Nifty 50 prediction for tomorrow, यानी कि ट्यूसडे को Nifty 50 के कौन से इंपॉर्टेंट लेवल है, कहां पर आपको ट्रेड मिलेगी, क्या यहां से Nifty 50 नीचे जाने वाला है या फिर यहां से वापस सपोर्ट लेके Nifty 50 ऊपर जाएगा, सबके ऊपर हम बात करेंगे। बट उससे पहले हम जानेंगे आज मार्केट में क्या हुआ। मैंने आपको आज तीन ट्रेड दिया था अपने Telegram Channel पर। अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो आप लोगों से बोलूँगा कि जल्दी से ज्वाइन कर लो, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ताकि अगर आप इंट्राडे करते हो तो आपको काफ़ी फ़ायदा मिलेगा उधर से। सो, सबसे पहले हमने आपको बताया था पहले फ्राइडे, सैटरडे, संडे तीनों वीडियो में मैंने आपको बताया था कि मंडे हमारा गैप डाउन हो सकता है, वो भी 100 पॉइंट के आसपास। और वही कुछ हमने देखा, हमने मार्केट को ओपन होते हुए देखा लगभग लगभग सत्रह हज़ार के आसपास, मतलब ओपन तो हुआ था सत्रह हज़ार सिक्सटी फाइव के आसपास, लेकिन वही जो पहली पाँच मिनट कैंडल बनी आप देख सकते हैं उसका जो क्लोजिंग था वो काफ़ी नीचे था। एंड मैंने जो बोला वैसा हुआ। हमने पहली ट्रेड आपको दी थी जब हमारा मार्केट था, ये ये जो रेंज है ना, इस रेंज को जब मार्केट ने तोड़ा था, यानी कि सोलह हज़ार नौ सौ पैंतीस पे मैंने आपको बोला था कि अगर इसके नीचे जाता है मार्केट तो वहाँ पर आपके लिए रहेगा एक पी कॉल बाय। और आप देख सकते हो उसके बाद एक आपको अच्छा ट्रेंड मिला और यहाँ पर आपको कम से कम बीस तीस पॉइंट तो आराम से बनाने चाहिए थे। ठीक है, हमने अपना स्टॉप लॉस हिट नहीं किया। उसके बाद हमें एक ट्रेंड मिला ये, और मैंने आप लोगों को बताया था कि अगर ये ट्रायंगल टूटता है जिस भी साइड, वहाँ पर आपको मिलेगी नेक्स्ट ट्रेड। और हमने देखा यहाँ पर जब हमने ट्रेड लिया, यानी कि सोलह हज़ार नौ सौ चौबीस पच्चीस के आसपास ट्रेड लिया था, वहाँ से ना हमारा स्टॉप लॉस हिट हुआ और हम नीचे गए हैं लगभग लगभग सोलह हज़ार आठ सौ साठ के आसपास। और इसमें भी मैं ये नहीं बोलता आप पूरा कैप्चर करो, आपने एटलीस्ट 25 पॉइंट तो कैप्चर किए होंगे, 20 पॉइंट जो हमारा पहली दो से तीन कैंडल रही है, जैसा कि इसमें आपको देखने को मिल रहा है ये ये पार्ट में इतना तो हमारा कवर हो जाता। उसके बाद मैंने आपको तीसरा ट्रेड कब दिया, आ, मैंने आपको तीसरा ट्रेड दिया जब हमारा ये जो लाइन है ना इसको तोड़ के नीचे आया मार्केट, तब हमने आपको दिया तीसरा ट्रेड। आप टेलीग्राम पर सब कुछ जाके एक बार चेक ज़रूर कर लेना कि मैंने कौन कौन से टाइम पे क्या लेवल्स पे दिया। देखिए मैं देने को इस रेंज में भी दे सकता था, कैसे दे सकता था मैं बताता हूँ आपको कि कहाँ पर हमें ट्रेड बनती हुई दिखी थी। देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मार्केट ने इसको क्रॉस किया, देन रिटेस्ट किया और वापस से इतना बड़ा आपको मूव दिया। बट ऑलरेडी हमने तीन आपको ट्रेड दिए और तीनों ट्रेड सक्सेसफुल रहे, यानी कि मिनिमम पचास पॉइंट आप बना सकते थे। पचास पॉइंट का मतलब होता है ढाई हज़ार रुपये। सो, मुझे नहीं लगा कि और ज़्यादा आपको ट्रेड देनी चाहिए एक दिन के अंदर, बिकॉज फिर चांसेस बढ़ जाते हैं गलत होने के। तो जितना कम से कम रखो बट प्रॉफिटेबल रखो। अब इंपॉर्टेंट बात है, ये हमारी एक ट्रेंड लाइन थी जहाँ पर मार्केट ने हमारा सपोर्ट लिया फर्स्ट टाइम, वहाँ से मार्केट ऊपर गया।
उसके बाद यहाँ दोबारा सपोर्ट लेने की कोशिश किया लेकिन यहाँ गिरा। और एक चीज़ आपको बताना चाहूँगा, यहाँ पर आपको एक और चीज़ देखने को मिलेगी, कहीं ना कहीं डब्लू पैटर्न देखने को मिल रहा है, तो उसका भी यहाँ पर क्रॉस ओवर था, तो वहाँ से भी एक अच्छा ट्रेड लोगों ने बनाया होगा। उसके बाद हमने क्या देखा, इस ट्रेंड लाइन पे घूमता रहा, नीचे ऊपर नीचे नीचे, और यहाँ पर इसको सपोर्ट लेते हुए मार्केट ऊपर की तरफ चला गया। हमारा जो लास्ट सपोर्ट था जो कि है 16,800 तक, वहाँ तक मार्केट नहीं गया और मार्केट में एंड टाइम में आप बोले बारह बजे के एक बजे के बाद अच्छी रिकवरी देखने को मिली और मार्केट ने जो क्लोजिंग दी है वो कहीं ना कहीं वापस से 17,000 के आसपास की क्लोजिंग दे दी है। अब इंपॉर्टेंट बात, हमारे मार्केट ने एक छोटा सा कर दिया है गैप अप। क्या ये गैप अप कल फिल होगा? हो सकता है, नॉट अ बिग डील। कल ये गैप अप हो सकता है कि फिल हो जाए। अरे ये क्या खुल गया, ओके। सो अब क्या करना है कल, उसके ऊपर हम बात कर लेते हैं। आज का तो मैंने बता दिया कि तीन ट्रेड थी जहां पर आपको पैसा बनाने का मौका मिला था। अगर अभी तक आप वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। सो, अब अगर हम कल की बात करें तो हमारे लिए कल जो इम्पोर्टेंट लेवल है, पहले तो हमारा इम्पोर्टेंट लेवल है सत्रह हज़ार का, क्योंकि आप अगर देखेंगे तो नोटिस करेंगे लास्ट टाइम में मार्केट सत्रह हज़ार के ऊपर गया और बट क्लोजिंग नीचे दी है। तो अगर हमारी फ्लैट क्लोजिंग फ्लैट ओपनिंग होती है कल और सत्रह हज़ार के ऊपर मार्केट ओपन होता है और सस्टेन करता है, इंपॉर्टेंट है यहाँ सस्टेन करना। अगर सस्टेन करता है, ये लेवल आप देख सकते हैं सपोर्ट के हैं, सपोर्ट के हैं, ये सत्रह हज़ार का लेवल है। अगर यहाँ सस्टेन करता है तो आप सीई कॉल के लिए जा सकते हैं। कहाँ तक जाएंगे, ये गैप फिलिंग हो सकती है कल कि मार्केट खुले और उसके बाद गैप फिल करने के लिए ऊपर की तरफ जाए। लेकिन आपको ये भी ध्यान रखना है कि ऊपर रेजिस्टेंस बना हुआ है, रेजिस्टेंस का है, ये लेवल है हमारा रेजिस्टेंस का, यानी कि सत्रह हज़ार सौ से लेके एक सौ पचास के बीच में रेजिस्टेंस है, जहां आपको ट्रेड बिल्कुल भी नहीं करना है। ये चीज़ भी आपको ध्यान रखनी है। ये तो हो गया अगर हमारा मार्केट फ्लैट ओपन होता है। अगर हमारा मार्केट सत्रह एक सौ बीस के आसपास ओपन होता है, मान लीजिए पचास साठ पॉइंट ऊपर, तो फिर हम पीई साइड के लिए देखेंगे, सीई साइड के लिए नहीं देखेंगे। प्लस ये भी डिपेंड करेगा कि मॉर्निंग में हमारा एस जी एक्स निफ्टी कहाँ पर है, प्लस डाउ जोन्स और नैस्डैक की क्लोजिंग कहाँ पर है। ये सब कुछ आपको मैं टेलीग्राम पर मॉर्निंग में बता देता हूँ कि ओवरऑल सिनेरियो क्या है, मार्केट कैसा परफॉर्म कर सकता है। नीचे की बात करें तो जब तक मार्केट हमारा ये ब्लू लाइन को नहीं तोड़ेगा तब तक हम और बेयरिश नहीं है। लेकिन एक चीज़ आपको मैं बताना चाहूँगा, पिछले तीन दिन में दो बार मार्केट हमारा ये वाले लेवल्स को टच कर चुका है, यानी कि यहाँ पर जो बायर्स बैठे हुए हैं ना, जो मार्केट को ऊपर लेके जा रहे हैं, मैं दिखाता हूँ आपको। आज का दिन देखिए और ये वाला भी दिन देखिए, सोलह तारीख वाला, यहाँ पे नीचे आया था मार्केट, वापस ऊपर गया, आज भी नीचे आया, वापस ऊपर गया। तो सेलर्स अगर ख़त्म हो, बायर्स अगर ख़त्म हो जाएंगे इस लेवल पे और बार बार मार्केट नीचे आता जाएगा तो फिर दिक्कत हो जाएगी। ये चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है कि बायर्स अगर ख़त्म हो रहे हैं तो वहाँ पर फिर सेलर एक्टिवेट हो सकता है, सेलर एक्टिवेट हो गए तो फिर हमारा मार्केट सोलह हज़ार आठ सौ के लेवल को तोड़ देगा। फिलहाल ये सिनेरियो, जब तक ये ब्लू लाइन कल की अगर हम बात करें तो सोलह हज़ार आठ सौ सत्तर अगर इसके नीचे मार्केट जाएगा तो फिर आपके लिए सेलिंग अपॉर्चुनिटी बनेगी। बाकी अगर इस रेंज में बनती है सोलह हज़ार सत्रह हज़ार से लेके सोलह हज़ार आठ सौ के बीच में, तो वो मैं आपको टेलीग्राम पर बता दूंगा, जैसे कि मैं रोज़ाना बताता हूं आप लोगों को कि कब ट्रेड लेना है कब नहीं लेना है। सो, इस वीडियो के लिए इतना ही रखते हैं। आई होप सिंपल एनालिसिस आपको समझ में आया होगा। अगर कुछ भी अच्छा लगा है तो आपको करने हैं तीन काम, वीडियो को कर देना है लाइक, चैनल को कर देना है सब्सक्राइब और टेलीग्राम पर आके जुड़ जाओ। और अगर कोई क्वेश्चन है तो फिर वो कमेंट सेक्शन में आप आके मेरे से पूछ सकते हो regarding trading, regarding any stock, और भी जो भी आप रिलेटेड पूछना चाहें इन्वेस्टमेंट से लेके, तो वो आप उधर आके पूछ सकते हो। थैंक यू सो मच, मिलते हैं कल एक नई वीडियो के साथ।